हाई गाईज वेल्कव मैं की माई चैनल मैं हो सगम और मेरे चैनल पर फिर से एक बार आपस्वागत है तो अगेन मैं एक आज ऐसा टॉपिक लेकर आई हूँ और ऐसे चीज आपको बताने आई हूँ सपाट के हैं कभी जो मेरे रेगुलर फॉलोवर्स हैं वो मुझे देखने हैं कि किनी कारणों की रज़े से मैंने भी वेट पुट आउन गया था लेकिन इस लॉक्टाउन में मेरा वेट काफी अच्छा गया है मैंने अपना पीट भी आप देख सकते हैं मैंने अपनी कमर और आपर पीट भी काफी सापाट के है और ये इस चीज ने भी जो मैं आपको बताऊँगी काफी हल्प की है साथ य Sum 2 provide this आप सकते हैं करेगा इस खाफी हेर्स को भी अच्छा अच्छा रखेगा और पीट को सापाट just like आप में देखा होगा बॉलिवर धिरोईंस जो हैं उनका पेट ब्लुकु सपाट रहता है यानि इतना सपाट रहता है कि आपको लगता है कि उस पर किसी ने प्रेस किया हुआ है तो कहीं न कहीं यह जो चीज है आपके पेट को टक करेगा अंदर करेगा और क्योंकि ऐसा देखा गया है कि पेट की जो चरबी है और जो पेट निकला रहता है वो हमारे नाभी एरिया के पास जादा निकला होता है तो हम कुछ ऐसा करेंगे कि वो नाभी एरिया टक हो यानि कि अंदर की तरफ हो और वो क्या करने वाले हैं अपनी देसी पुरानी जुगार की तरफ जाएंगी कि कैसे पुराने लोग आपने देखा होगा कि इतना अच्छा उनका फीगर रहता था इतना अच्छा पेट रहता था सब कुछ अच्छा रहता था लेकिन वो सिर्फ किन उपायों से रहता था वो आज मैं आपको बताऊंगी सर्फ में से एक उपाय बताऊंगी काफी ज्यादा अच्छा है काफी ज्यादा effective है मैंने भी यूज किया है और एक चीज मैंने और भी यूज किया है अच्छा और देशी उपाय है आपके पेट को अंदर करने के लिए साथी साथ बहुत सारी questions यह आ रहते हैं कि सुगम आप अपने skin routine and hair care का वीडियो बनाएए तो friends मैं आपको बता दू कि मेरा एक चैनल भी है और चैनल है सुगम beauty zone करके उसका link मैं नीचे दे दूँगी आप उस पे जाके मेरी skin से related कोई issue हो hair से related कोई issue हो सारी चीजे उसमें मैं clear करती हूँ साथी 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 में makeup videos DIY सब कुछ इसमें बबराती हूँ तो time to waste नहीं करते हैं वीडियो की तरफ बढ़ती है और उस चैनल पर जाने के लिए link मैंने नीचे दे दिया है यहां से जाके आप डारेक्ट उस चैनल पर पह सकते हैं तो time to waste नहीं करते हैं और चलिये चलते हैं वीडियो की तरफ इसके लिए आपको ठीक चाहिए और जब गरम हो जाय तो उसमें आपको डालना है सर्सों का तेल भी अच्छे से गरम हो जाए गरम in the seinz कि यह पूरी- tरह से से पख जाया तन आपको add करना है तब आपको यसमें add करना है धेर सारा ही therapy और बस आपको अपर पगहा ड्याश क करोंगे धेड सारी हींग आड़ करनी है आपको और तुरंद गैस बंद कर देना है जब ये ओल ठंडा हो जाए तब आपको हींग की क्वांटिटी एक कपड़े पे रखनी है कॉटन का कपड़ा चकोर कपड़ा या फिर रूई जो जिसे कॉटन बोलते हैं उस पे धेड सारी आपको हींग रखनी है और उसे आपको अपनी नाफी पे रखना है राद भर इससे क्या होगा एक ध्यान रखेगा ये पूरा ठंडा नहीं होना चाहिए हल्का सा गुनगुना आपकी नाफी पे गर्माहत रहेगी राद भर और हींग एक ऐसा एंटी बैक्टिरियल में बोल आपको पेट साफ ना होने की दिक्कत होती है वो भी बहुत हद तक ठीक करेगी डेक्स देखा आसान देशी उपाय साथ ही साथ इस लाउंडाउन में सारी चीज़ें आपके घर में मांक में बोलूंगी की जीरो पैसे का उपाय और बहुत जादा बोलूंगी तो एक रुप सब्सक्राइब करें दाद। में दो तक बो भादी जा एक ना हो साथ तक्तक्ति ले राइ